चलिए बात करते हैं मेष राशि वालों के लिए। मेष राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए आर्थिक स्थिरता को बनाने का हो सकता है। आज के दिन आर्थिक स्थिरता से संबंधित कोई ना कोई इंफॉर्मेशन, महत्वपूर्ण सूचना आपको मिल सकती है। किसी व्यक्ति विशेष के द्वारा दिया गया कोई बहुमूल्य परिस्थिति या निर्णय आपकी सिचुएशन को या सजेशन को आपकी सिचुएशन या परिस्थिति को और ज़्यादा प्रभावशाली बना सकता है। साथ ही साथ आज के दिन दोहरे आयाम आपके लिए इनकम आने के डेवलप होते हुए नजर आएंगे। मन आपका शांत रहेगा, पारिवारिक स्थिरता भी बनी रहेगी। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। परिस्थितियां अनुकूल हैं वृषभ राशि वालों आपके लिए। फर्स्ट हाफ के दौरान थोड़ा सा आपका अपने आप से इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट रह सकता है, रेस्टलेसनेस रह सकती है, तनाव के दायरे में आप आ सकते हैं, लेकिन ओवरऑल परिस्थिति इतनी नेगेटिव नहीं रहेगी। प्रभावशाली तरीके से आगे बढ़ने की ज़रूरत है। मन को शांत रखिए, पॉजिटिविटी एम्ब्रेस करिए, पूरी तरह से लगे रहिए जो आपका एक लक्ष्य है, लक्ष्य के प्रति सचेत रहिए। जिस तरह से आपकी अवस्थाएं, परिस्थितियां, सिचुएशन आगे की तरफ बढ़ रही हैं, बात मान के चलिए कि कुछ नया करने की आप सोच जो रहे हैं इतने सालों से या महीनों से या दिनों से, अब वो परिस्थिति आपके लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक सिद्ध होने वाली है। आर्थिक स्थिरता प्रबलता की ओर बढ़ रही है, मन आपका शांत रहेगा। कुल मिला के ये समय बहुत ज़्यादा अच्छी परिस्थितियों को एम्ब्रेस करने का है, पॉजिटिव माइंडसेट को डेवलप करने का है और कुछ नया काम करने का है जो आपकी इनकम को और ज़्यादा बढ़ोतरी जिसमें हो सकती है। बात करते हैं mithun राशि वालों के लिए। स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं mithun राशि वालों आपको सता सकती हैं। हाउएवर प्रोफेशनली आप काफ़ी ज़्यादा अच्छी परिस्थितियों में रहेंगे, प्रभावशाली सिचुएशन भी आपकी रहेगी, लोग आपके कामकाज की तारीफ भी करेंगे और आप at the end of the day recognise भी होंगे। लेकिन स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा सचेत सजग रहने की ज़रूरत है। थोड़ी सी असावधानी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा चिंता का सबब बन सकती है। लंबे समय से चल रहा पारिवारिक तनाव अब कहीं ना कहीं साझा होता हुआ नजर आएगा, उसमें आपको पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। अगर आप किसी मैटर के लिए कोई इंफॉर्मेशन, सूचना या कोई रिजल्ट अगर आप वेट कर रहे थे किसी एक पर्टिकुलर सिचुएशन के लिए, तो अब वो आपके फेवर में आ सकता है, चाहे वो नौकरी चेंज करने के इच्छुक हों या कोई ना कोई परीक्षा दिया हुआ उसका रिजल्ट हो। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। कर्क राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूँ तो आज, आज का दिन आपके लिए इमोशनली काफ़ी ज़्यादा टायरिंग और टैक्सिंग हो सकता है। ख़ासतौर पे रिलेशनशिप का इशू आ सकता है। रिलेशनशिप में आपको सावधानी बरतने की ज़रूरत है। सोचे समझे शब्दों का प्रयोग करें। आप अपने रिलेशनशिप में मिसअंडरस्टूड हो सकते हैं। कम्युनिकेशन को अगर हमें क्लियर रखना है तो शब्द, शब्दों का प्रयोग सोच के समझ के करना है। ट्रांसपेरेंसी बरतनी है कम्युनिकेशन में और पारदर्शिता बरस, बरतते हुए साथ ही साथ आपको अपने पार्टनर के साथ सारे कन्फ्यूजन्स को क्लैरिटी को कन्फ्यूजन्स को क्लियर करना है, क्लैरिटी के साथ बढ़ना है सेकंड हाफ के दौरान। बात करते हैं singh rashi वालों के लिए। परिस्थितियां अनुकूल रहेंगी singh राशि वालों, कुछ खास उतार चढ़ाव चीज़ों में देखने को नहीं मिलेगा।
परिवार में स्थिति बिल्कुल सामान्य रहेगी, कुछ खास पारिवारिक स्थिरता भी नहीं बिगड़ती हुई नजर आएगी। कुछ नया करने की सोच रहे हैं तो सामान्यतः परिस्थिति रहेगी। हाउएवर आपका कॉन्फिडेंस लेवल थोड़ा सा एक डावाडोल हो सकता है सेकंड हाफ के दौरान, तो वहाँ पर आपको चेक पॉइंट लगाने की ज़रूरत है। आपको जल्दबाजी में कोई भी फिनेंसेस से संबंधित निर्णय नहीं करना है, सोच के समझ के चलने की ज़रूरत है। हल्की सी असावधानी आपकी सिचुएशन को और ज़्यादा नेगेटिव करके जा सकती है, इसलिए सोच के समझ के आगे बढ़ें। जहां पर आपको लगता है कि सिचुएशंस को और प्रभावशाली बनाया जा सकता है, वहां पर आपको अपने दृष्टिकोण को चेंज करने की ज़रूरत पड़ सकती है। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। परिस्थितियां सामान्य हैं कन्या राशि वालों। कुछ नया सिचुएशन में आप मोड़ ला सकते हैं, अपनी परिस्थिति में और इजाफा कर सकते हैं। नई परीक्षा देने के इच्छुक हैं तो पॉजिटिविटी इंडिकेटेड है। कुछ नया काम करने की अगर आप इच्छुक हैं, कोई सर्टिफिकेशन करना चाहते हैं, कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं, परिवार में या अपने ऊपर ही कुछ काम करना चाहते हैं, लाइफस्टाइल इंप्रूवमेंट टेक्निक्स पे काम करना चाहते हैं, सारी चीज़ें आपके लिए पॉजिटिव चल रही हैं, जिसकी शुरुआत आज से होते हुए आप देखेंगे। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों, जल्दबाजी फाइनेंशियल मैटर्स में ना करें, सोच समझ के पॉजिटिविटी को साथ में रखते हुए, सारे एस्पेक्ट्स को ध्यान में रखते हुए, सावधानी बरतते हुए, सिचुएशंस को अपने फेवर में लेते हुए किसी एक पर्टिकुलर समस्या पर आपको एड्रेस करना है। अगर आपको ऑप्शंस चूज करने हैं तो किसी वृद्धतम सदस्य, पारिवारिक सदस्य की सलाह मशवरा के साथ ही कोई एक ऑप्शन को चूज करें। पारिवारिक स्थिरता बनी रहेगी, लेकिन आपके किसी गलत निर्णय से आज के दिन परिवार में अशांति फैल सकती है, इसलिए अपने मन को और अपनी वाणी को और अपने दिमाग को, अपने विवेक को आज के दिन कंट्रोल में रखते हुए कोई भी एक डिसीजन आप परिवार के हित में ले सकते हैं। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। सिचुएशंस, परिस्थिति, अवस्थाएं सब कुछ आपके फेवर में है। साधारणतः जैसी सिचुएशन चल रही है चलती रहेगी, कुछ खास आपको चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे। आप परिवार में भी स्थिरता बनी हुई है, सामान्य आपकी परिस्थिति रहेगी। स्पिरिचुअली थोड़ा सा एलिवेटेड हो सकते हैं, स्पिरिचुअली आपका मन और आगे बढ़ सकता है, प्रभावशाली तरीके से चीज़ों को आप अपने फेवर में ले पाएंगे। प्रोफेशनली और आपकी अगर कद देखें तो बढ़ता हुआ नज़र आएगा, लोग आपके काम की तारीफ भी करेंगे और आप प्रोफेशनली रिकॉग्नाइज भी अपने आप को होते हुए देखेंगे। कुल मिला के अच्छा फेज, अच्छी सिचुएशन, अच्छी परिस्थिति प्रोफेशनली आपको देखने को मिलेगी। थोड़ा सा आपको अपने खान पान पे आज के दिन नियंत्रित रख के चलने की ज़रूरत है। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। सिचुएशंस, परिस्थिति, अवस्थाएं आपके लिए बिल्कुल ठीक हैं धनु राशि वालों। जिस तरह से, जिस परिस्थिति से कॉन्फिडेंस लेवल के साथ आप चल रहे हैं, चलते रहिए। कुल मिला के परेशानियां आपको किसी भी चीज़ में देखने को नहीं मिलेंगी। सेकंड हाफ के दौरान थोड़ा सा आपके लिए टायरिंग और टैक्सिंग हो सकता है, ओवरबर्डनड हो सकते हैं, आपको लॉन्ग वर्किंग आवर्स भी हो सकते हैं, साथ ही साथ उनकी वजह से चिड़चिड़ापन सेकंड हाफ के दौरान आ सकता है। खान पान को नियंत्रित रखिए, कामकाज को ऑर्गेनाइज करके चलिए। छोटी छोटी बातों में अगर आज के दिन सेकंड हाफ के दौरान चिड़चिड़ापन हो रहा है तो उसके रूट कॉज को समझने की कोशिश करें, और अगर रूट कॉज ये है कि आपके ऊपर ज़्यादा दबाव या प्रेशर प्रोफेशनली पड़ रहा है तो उसको let go करने की कोशिश आज के दिन करनी चाहिए।
बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। परिस्थितियां आपके लिए अनुकूल हैं। मकर राशि वालों, मन आपका स्ट्रांग है, विचारधाराएं आपकी प्रबल हैं। लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक ऋण आपका साझा होता हुआ नजर आएगा। कुछ नया काम करने की सोच सकते हैं। किसी शुभचिंतक की तरफ से कोई बहुमूल्य राय मिल सकती है। पुराने किसी मित्र की वजह से आपका प्रॉफिट हो सकता है। उसी मित्र के साथ आप कुछ कामकाज करने की सोच भी सकते हैं। पार्टनरशिप्स आपके लिए अनुकूल रहेंगी, पारिवारिक स्थिरता बनी रहेगी। कुल मिला के ये समय आपके लिए नई चुनौतियों को स्वीकार करके आगे बढ़ने का है। चैलेंजिंग फेज आपके लिए रहेगा, लेकिन at the end of the day आप विजयी घोषित होंगे। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। पारिवारिक स्थिरता बनी रहेगी, लेकिन आपका मन अशांत रहेगा, खासतौर पे फर्स्ट हाफ के दौरान। तो आपको फाइंड आउट करने की कोशिश करनी चाहिए कि कहाँ पर नेगेटिविटी आ रही है। ऑल टुगेदर ऑल टुगेदर अगर आप अपनी प्रोफेशनल एंड पर्सनल स्थिति को बैलेंस आउट करने की कोशिश करेंगे तो सबसे पहले आपको ज़रूरत है अपने मन को शांत करने की। चीज़ों में जल्दबाजी नहीं करनी है। चिड़चिड़ापन अगर हो रहा है तो उसका रूट कॉज आइडेंटिफाई करने की कोशिश करिए। प्रोफेशनली अगर चांसेस आपके प्रमोशन के थे या सैलरी हाइक के थे तो वो परिस्थितियां अब आपके फेवर में आनी शुरू हो जाएंगी, लेकिन आपका अपने अंदर अपने आप से ही अंतर्द्वंद आज के दिन चल सकता है। तो आज के दिन मन को शांत करिए। सिलेक्टिवली ऑप्शंस को आपको चूज करना है और आगे बढ़ते चलना है, जिससे कि आप निर्णायक पोजीशन में आ सकें। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। परिस्थितियां अनुकूल हैं, मन आपका शांत है, विचारधाराएं प्रबल हैं, कॉन्फिडेंस लेवल में इजाफा होते हुए कोई एक बहुमूल्य दृष्टिकोण को डेवलप कर सकते हैं। परिवार के साथ बिताया गया समय आपके लिए और ज़्यादा पॉजिटिविटी ला सकता है। अपने आप को रेजुविनेटेड फील करेंगे, बहुमूल्य कोई निर्णय ले पाएंगे आप और अपना आपका परिवार दोनों ही तरफ पॉजिटिविटी आपको देखने को मिलेगी। कुल कुल मिला के अच्छा समय है, अच्छी परिस्थिति है, इसको एम्ब्रेस करिए, आगे बढ़ते चलिए। आपका मन शांत रहेगा। पॉजिटिविटी एम्ब्रेस करते हुए कोई एक महत्वपूर्ण दृष्टिकोण अपनाते हुए आप पूरे परिवार के लिए आज के दिन एक डिसीजन ले सकते हैं जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा लंबे समय में लाभदायक सिद्ध हो सकता है। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।